दमश्कार दोस्तों सिविल में इस कंस्ट्रक्शन में आपका स्वागत है लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो नीचे पोलोथिन शीट प्लेस की हुई है इसका नाम क्या तो इसका नाम मेंबरिंग होता है यह हल्प करती है आपकी सीपेज को रोकने में वाट कठा हो गया तो यह से नीचे नहीं जाएगा तो अब इसको हटाना पड़ेगा कंक्रीट पोर करने से पहले यह मेंबरिंग होती है आपकी वाटरप्रूफ प्रोटेक्शन लेयर बन जाती है एक नीचे फुटिंग के इसको यूज किया जाता है अब जो हमारी फुटिंग क अब यहां पर हमारी और सिसी वॉल कंस्ट्रक्ट हो रही है जैसा आप देख रहे हैं आर सिसी वॉल का बनाने का परपस यह ही है यह वाटर टैंक बनेगा हमारे मल्टि स्टोरी बिल्डिंग के लिए जो हमारी फुटिंग यहां पर है और एक फुटिंग वहां पर है यहां water tank के लिए हमारे पास fire resistance के लिए पानी सेव रहेगा एक storage रहेगा और एक permanent supply के लिए रहेगा आब आर सी सी वोल है हमारी यह retaining wall की तरह काम करेगी बेस में यह 400 mm की ठिकनेस में रहेगा और उपर आते आते यह 300 mm हो जाएगा तो it behaves like a retaining wall जो हमारी RCC wall होती है पर यह water tank के लिए यूज हो रही है और बेस्मेंट में यूज हो रही है तो इसको हमें retaining wall की परपस से यूज करना है अब RMC से आपका देखिए RMC आ गया है ready mix concrete जो होता है RMC का plant हमारा पीछे इस building के पीछे लगा हुआ है RMC से ready mix concrete जो होता हमारा machine में जाएगा और यहां से concrete बोर हो रहा है वहाँ पर तो आज के लिए concept इतना ही यह sheet क्या है इसके बारे में उने बता दिया है आपको कितने कितने mm का steel यूज हो रहा है इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको वह भी बता दिया है तो अगर आपको steel का पता करना है तो इससे पहले वाली वीडियो देखें नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आपके जो हमारी building high-rise apartment का दूसरी side base त्यार है उसके अंदर कोलम के बारे में बताऊंगा